नमस्कार सातियों, डॉक्टर उमंखना हुमियोपेथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राइम में एक बाद फिर आपका स्वागत है सातियों, आज हम आपको बड़ी अच्छी सी बात पताने जा रहे हैं, जो हम हमेशा कुशिश करते हैं, लेकिन आज जो बात वह बड़ी मज़दार है वह इसलिए मजदार है कि आज मैं दिन भर बैठा रहा, थोड़ा फोन को अपने पास रखा हमने जादा और पाया की करीब डेड़ सो कॉले आई, और डेड़ सो कॉले एक विशय पे आई, और विशय था रंग को कैसे गोरा करें जब उस विशय की डेड़ सो कॉले आई, तो हमने कहा कि ये वास्तब में एक विचारा धीन विशय है अलाकि आज तक हम लोगों ने इस विशय पे उत्ता विचार नहीं करा, वीडियो ज़रूर बना एक दो, लेकिन हमारी कोशिश गंभीर बिमारियों के वीडियो डालने की ज़्यादा रहती है, लेकिन पता नहीं क्यों ये जो एक्स्ट्रा विशय हैं, ये ज़्यादा उत्जाते हैं तो हमारे पास आज क्वेरी आईंग लगभग कि टक्साव इसकीन को कैसे फियर करा जाएं, तो हमने कहा लाओ इसकी जो मेरी थोड़ी बहुत जानकारी है, वो मैं आपको दूँ, आज मैं आपको बताऊंगा इसकीन को फियर करने का बहुत ही अचूक नुकसा, या उसी तर दस रुपई की लागस से, दस रुपई के समान से, अगर आप चेरे पे लगा लेंगे और अगर इसको आप एक से दो महीने तक करेंगे, आप अपने में निश्चित रूप से भारी लाब पाएंगे, और यहाँ जो मैं फिर काऊंगा, मैंने पिछले वीडियो में में का, यहाँ जो 2 बिलियन डालर, 5 बिलियन डालर की इंडस्ट्री है, मैं इसको कास्मेटिक नहीं कहूंगा, मैं इसको केमिकल कहूंगा, यह जो 2 से 5 बिलियन डालर की दुनिया में इंडस्ट्री है और हिंदुस्तान इसके कंजम्शन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, और आपक मेरी मंसा उस पैसे को बचाने की है मेरी मंसा इस बात को है कि आप उस पैसे को अपने परिवार के खान पान पर लगाएं तालीम पर लगाएं पढ़ाई पर लगाएं लेकिन तीन हजार चार हजार की क्रीम खरीद के आप गोरे होने वाले नहीं है हम आपको 10 रुपए का नुकसा बताएंगे वो आपको वक्त के साथ अगर थोड़े दिन कर लेंगे माली ये 7-8 रुपए रोज की लागत आती है 2-3 महिना आप इसको करते हैं एक महिना करते हैं टेस्ट करने के लिए आप 15 दिन करते हैं तो भी आप लाप पा जाएंगे और जब हमारे पास इतने फोन आए तो क्योंकि आपका इस भरोसा है 170,000 सब्स्क्राइबर जो हमारे हैं उसमें से आप भी एक हैं मुझे पता है और आपका परिवार भी है और आपने पने दोस्तों को भी सेयर करा है दोस्तों को भी चीजों को पताया है तो दोस्त भी आपके हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं तो मेरा फर्ज है कि जो मेरे सामने आता जाया और जो मुझे जानकारी हो उसको मैं एक रील बना के वीडियो में डाल दूँ तो साथियों बताता हूँ जो आज के डिर सोब फोन मेरे पास आए और रोज प्रती दिन जो फोन आते हैं और हर मन में कौर्टुहल रहता है कि इसकीन को गोरा कैसे करा जाए उसके नुकसे तो इसका एक जादूई नुकसा है और यहां बहुत छोटा सा नुकसा है साथियों इसमें कोई बहुत टेक्निकलिटी नहीं है यहां वो नुकसा है जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ आप इसको कल या परसों देखेंगे अपने किचन में जाएंगे वो समान उठाएंगे उसका प्रिपरिशन त्यार करेंगे और उसको एपलाई करेंगे और पन्रा दिन के अंदर आप जो है उसका असर देख लेंगे ऐसा मेरी कोशिस है क्योंकि आपका विश्वास हमारे लिए महत पूर है और वो है मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ कि आपका विश्वास है साइद आपको लग रहा हो कि इतना बोल रहें और वीडियो की बात नहीं बता रहें तो थोड़ी देर बात कर लेना भी कभी कभी अच्छा होता है वो तो एक मिनिट का नुकसा है एक मिनिट में खतम हो जाएगा आप उसको करेंगे आपको फाइदा भी दे जाएगा तो और देरना करते हुए बताते हैं आपको रंग को गोरा करने का बहुत बढ़िया नुकसा आपको क्या करना है आपको थोड़ी सी चिरॉंजी ले लेनी है चिरॉंजी हम सबके घर में मौझूद होती है हम लोग खाने में इसका इस्तमाल करते हैं आप चिरॉंजी ले लीजे उसको मिक्सी में पीस के उसका पेस्ट बना दीजे जब वहाँ पेस्ट बन जाए फिर उसमें आप मिक्सी में ही शहट डाल दीजे यानि शहट यानि हनी चरॉंजी मतलब चरोली के बीच तो इसको आप जो है वहाँ मिक्सी में शहट को डाल दे और एक पुना अपने ग्राइडर को चला दे या मिक्सर को चला दे आपका एक पेस्ट बन के तियार हो जाएगा उस पेस्ट को आप थोड़ा सा पानी में डालिउट करके अपने चेरे पे 15 मिनिट से आदे खंटे के लिए लगा ले आप 15 मिनिट लगा ले उसके बाद नॉर्मल पानी से या गुलाब चल 2-4-6 बुन डाल के उस पानी से अपने चेरे को धो दे ऐसा अगर आप 15 दिन तक लगातार करते हैं तो आपके चेरे पे एक अजीव सी चमक एक अजीव सा रंग की लाइट और इसकीन के कलर की फेरनेस बढ़ेगी और आप देखेंगे कि आप ठीक हो गए बात बहुँ छोटी सी है लेकिन बात काम की है आप इसको करिये और मैं आपसे फिर निवेदन करता हूँ अपने मेहनत के पैसे को आप इन विडेशी कमपनियों या देसी कमपनियों को जाया ना करें कोई क्रीम आपको गोरा करने वाली नहीं है जितनी क्रीमों में फेरनेस लिखा होता है उसके आग एक इस्टार बना होता, एक बिंदी बनी होती है जिसमें लिखा रहता है कंडीसन सप्लाई तो यहाँ कंडीसन ऐसी होती हैं कि आप इसको डिनाई भी नहीं कर सकते और आप इसे जीत भी नहीं पाएंगे तो यह घरिलू चीज है अगर आपको फाइदा नहीं करेगी तो नुकसान भी नहीं करेगी पहले तो यह फाइदा ही करेगी आप इसको करके देखें और हमें पंदा दिन करने के बाद कमेंट बॉक्स में अपनी राय को लिखके जरूर बताएं वो राय औरों तक भी जाएगी हो सकता है आपकी राय अच्छी हो हो सकता है आपकी राय अच्छी ना हो लेकिन वो राय दूसरों तक भी जाएगी और दूसरा समाज भी उससे प्रेणना पाएगा अगर आपको यह कारकरम हमारा एक छोटी सी बात अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को शेयर करिए और बेल नोटिफिकेशन बटन को दबा कर हमारा नय से नया वीडियो योही बाते रहिए आपका साथ देने के लिए साथ रहने के लिए यूटूब चैनल को सफल बनाने के लिए बहुत बहुत आभाद धन्यवाद साथ उपाद बहुत आपका बहुत आपका